हेलो माय फ्रेंड्स, आप सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और ये देखिए, बिल्कुल हरे भरे से हमारे सावन का प्रतीक है, बिल्कुल हरियाली की प्रतीक हमारा दे रहा है ये गुलदाउदियों का पौधा, जो लास्ट ईयर के मदर प्लांट हैं। तो आज हम सीखेंगे कि इनसे हम cutting कैसे बनाएं और जो कि हमको सैकड़ों की तादाद में फ्लावर दें। तो देखिए ये सारे मेरे कितने हेल्दी प्लांट हैं। देखिए मैंने कई सारे मेरे कई कलर के प्लांट्स हैं और मैंने कुछ लगा भी लिए हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको चाहिए होगा इस तरीके की कटर या नाइफ या सीज़र। नाइफ से तो आप बिल्कुल भी मत कट करिएगा क्योंकि इनके टिश्यूज़ ख़राब हो जाते हैं। आप ले सकते हैं सीज़र या इस तरीके की जो गार्डनिंग के लिए स्पेशली टूल आती है उनको आप अच्छे से क्लीन कर लें। और आपको इनकी cutting लेनी होती है बस तीन से चार इंच तक की। तो देखिए इस तरीके से आप cutting काट लें और ये cutting एक हमारी हो गई है। देखिए इतनी बड़ी आपको cutting लेनी होती है। और इसी तरीके से, और ये फ्लावर का पिक आपको देखिए ऊपर में नज़र आ जाएगा कि ये कौन से फ्लावर की पिक है। तो देखिए इस तरीके से मैंने एक और ली cutting. इस तरीके से मैं इसी प्लांट से अभी ले रही हूँ। मैं हर प्लांट का मैंने कलर रख रखा था तो मुझे पता है कि ये कौन से प्लांट की है। तो इस तरीके से देखिए मैंने एक सब में मार्किंग भी की हुई है, वो मैं आपको दिखा देती हूँ। मैंने मार्किंग की हुई है। इस पे पेंट से मैंने कहीं लिखा हुआ था कि ये किस कलर का है, तो इसलिए मुझे पता है कि ये कौन से कलर के प्लांट्स हैं और कौन से फ्लावर आएंगे। तो इस तरीके से मैं cutting पहले ले लेती हूँ उनकी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने सारी कटिंग्स ले ली हैं और इसको मैं किनारे करती हूँ, मैं आपको सॉइल दिखाऊँ। तो फ्रेंड्स देखिए, पिछली बार जब मैंने cutting लगाई थी तो मैंने कोकोपीट, वर्मिकुलाइट और परलाइट में लगाया था, पर इस लॉकडाउन की वजह से मैं कुछ भी शॉपिंग नहीं कर पा रही हूँ और मैं लखनऊ भी नहीं जा पा रही हूँ जिससे कि मुझे वो सारे सामान मिल सके। तो सिंपली सैंड सभी एरिया में मिल जाते हैं, कंस्ट्रक्शन में काम होते हैं, तो इनमें भी आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। तो आप इनको चाल के निकाल दें, जो भी मोटे पार्टिकल्स हों उनको आप निकाल दें। और इसको मैंने फंजीसाइड के पानी से सोक कर दिया। फंजीसाइड का पानी एक मग में आप मिलाएं और इसको गीला कर लें, उसके बाद में ही आप अपनी cutting लगाएं। तो देखिए अब cutting लगाने के लिए आपको जितनी भी ये नीचे की लीव्स हैं, देखिए ये ये सारी लीव्स, सिर्फ ऊपर टिप की लीफ आपको छोड़ के सारी कट कर लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने सारी लीव्स हटा दी, ऊपर की ही सिर्फ लीव्स रखी हैं। और आप ये देखें तो मैंने इसको 45 एंगल पे काटा हुआ है जिससे इसमें अच्छे से रूट्स डेवलप हो सके। तो मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ रूटेक्स वन नंबर हार्मोन, जो कि सॉफ्ट ब्रांच के लिए होता है। तो ये ये है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप सिंपली दालचीनी का पाउडर ले सकते हैं, या फिर जो एलोवेरा आपके गार्डन में लगे होते हैं ना, उनको भी आप ले सकते हैं। बस इस तरीके से लगाया, इस तरीके से झाड़ दिया और इसको आप इस तरीके से इसमें इंसर्ट कर सकते हैं।
ये देखिए, बस ये लग गया आपका। इसी तरीके से हम अपने सारे ही कटिंग्स को लगा लेंगे। और इनको लगा लेने के बाद में फ्रेंड्स, आप इनको ऐसी जगह पे रखें, इनके ऊपर डायरेक्ट रेन वाटर ना पड़े। तो आप इनको किसी प्लास्टिक सीट से कवर करके कुछ स्टैंड जैसा बना दें। तो मैं अभी आपको दिखाती हूँ कि मैंने कैसे इसका डीआईवाई करके इनको रखा हुआ है। तो उस तरीके से आप भी रख सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से मैं अपने सारे कटिंग्स को लगा लेती हूँ। और लगभग हर दूसरे से तीसरे दिन आप इनको फंजीसाइड का पानी देना ना भूलें। इस समय सबसे ज़्यादा फंगस अटैक ही करता है और इससे अगर एक बार फंगस लग जाए तो फिर आपके प्लांट को या cutting को कोई नहीं बचा सकता है। तो आप सोच रहे होंगे मैं हमेशा cutting के लिए कहती हूँ पहले होल करिए फिर लगाइए, मैं डायरेक्ट डाल रही हूँ, पर ये सॉइल नहीं है, ये सैंड है। सैंड बहुत ही पोरस होता है, आप हल्का सा प्रेस करते हैं और ये तुरंत ही, देखिए मैंने हल्का सा ही प्रेस किया और ये तुरंत ही अंदर चला गया, मुझे कुछ भी नहीं करना पड़ा। तो ये देखिए आराम से हो गया। तो इसी तरीके से मैं ये पूरा ट्रे लगाने वाली हूँ, पर मैं आज नहीं लगाऊंगी क्योंकि बिल्कुल मौसम ऐसा हो चुका है ना कि बिल्कुल बहुत तेज़ से बारिशें कभी भी आ सकती हैं, बूंदाबांदी हो रही है। मैं जब भी गुलदाउदियों की cutting लगाने बैठती हूँ तब भी बारिशें हो जाती हैं। तो अगर आपके एरिया में बारिशें अभी स्टार्ट नहीं हुई हैं और बहुत ज़्यादा गर्म है तो आप cutting अभी कुछ दिन रुक कर लगाएं। हम सब प्रोफेशनल नहीं हैं कि बहुत ह्यूमिडिटी हो और ह्यूमिडिटी ना हो फिर भी हम कटिंग्स लगा लें और वो चल पड़ें। तो ये देखिए मैंने कुछ कटिंग्स लगा ली हैं, कुछ मैं बाद में लगा लूँगी क्योंकि मुझे ये पूरा ट्रे भरना है। तो चलिए मैं आपको अपने कुछ कटिंग्स दिखा देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये कुछ ऐसी कटिंग्स है जो जो मैंने बहुत दिनों पहले लगाई थी, जब मैंने अपने प्लांट्स को कट किया था बस उनको ऐसे ही लगा दिया था, उनको अब मैंने रिपोर्ट कर दिया है। ये देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने इसको उड़ा के रखा है अपने एक प्लास्टिक सीट से, जिसे डायरेक्ट रेन वाटर ना पड़ने पाए। तो देखिए मेरी सारी कटिंग्स जो मैंने कुछ दिन पहले लगाई हैं, मतलब दो दिन पहले लगाई हैं, और ये वाली कल लगाई है, ये तीन चार दिन पहले लगाई हैं, और ये मेरी तीन से चार दिन या पाँच दिन हो रहे होंगे ये कटिंग्स लगाई हैं। और इनको इस तरीके से कवर करके रखा है जिससे कि रेन वाटर इनके ऊपर ना पड़ने पाए। जब इनमें रूट्स थोड़े से डेवलप हो जाएंगे फिर मैं इनको रेन वाटर में रख दूंगी, और जिसके बाद में ये बहुत ही ज़्यादा हैप्पी हो जाएंगे। पर डायरेक्ट आप अभी अभी तुरंत cutting लगा के रेन वाटर में इनको ना रखें। तो होप है फ्रेंड्स आप सब भी बिल्कुल तैयारी कर रहे होंगे गुलदाउदियों को लगाने की। और मेरे पास फ्रेंड्स इस समय इतना काम है, आप देख ही रहे हैं कितनी सारी कटिंग्स मुझे लगानी है। अभी तो मैंने कुछ ही कटिंग्स लगाई हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी टॉपिक के साथ में मैं आप सबसे ले रही हूँ विदा, और नेक्स्ट टॉपिक पे फिर मिलूंगी। तो बाय कहने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको थोड़ा सा वेदर दिखा देती हूँ। बहुत ही अच्छा वेदर हुआ है इस टाइम।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा मौसम है, बहुत अच्छा मौसम है। इस मौसम में काम करने का मज़ा ही आ जाता है, पर घर के भी कुछ काम होते हैं, मैं बहुत ज़्यादा टाइम अभी नहीं दे पा रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, अगेन मैं आपसे कह रही हूँ अब बाय, और नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूँगी। Okay my friends, bye bye, happy gardening and be safe.